हेलो एवरीवन, मैं HUKUM PATEL स्वागत करता हूं सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel learn with HUKUM PATEL में। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Unseen Poem, जो कि आपके टीचर एग्जाम के लिए ढूंढ कर निकाला हुआ एक Unseen Poem है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, इस तरह के Unseen Poem जो होते हैं आपके cg व्यापम की जो पैटर्न है उसके हिसाब से आते, आते हैं, है ना। तो चलिए फिर Unseen Poem को अच्छे से समझेंगे। बेसिकली ऐसे जो वीडियोस होते हैं प्रैक्टिस सेट्स Unseen Poem या अनसीन पैसेज का, उसमें ये देखते हैं कि किसी भी पोएम या किसी भी पैसेज को ना सॉल्व कैसे किया जाता है और कौन से मेथड से या किस तरीके से किसी भी पोएम को समझकर उनके आंसर्स लगाए जाते हैं। ठीक है, तो पोएम तो इंपॉर्टेंट है ही, इस पोएम में इसको बनाने के जो तरीके हम बताएंगे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देख लीजिए फ्रेंड्स, और अगर चैनल में न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सारे इस पोएम को पहले समझेंगे, उसके बाद इसके क्वेश्चंस पर चलेंगे। एट टू टेन क्वेश्चंस हम इस पोएम के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, तो हमारा पोएम है weavers weaving at break of day, why do you weave a garment so gay, blue as the wings of a blue bird wild, we weave the robes of new born child. ये जो पोएम है वह ये तीन अलग-अलग स्टांजा में है, है ना, तीन अलग-अलग स्टांजास में। और पोएम है वो ना वीवर्स, वीवर्स मीन्स क्या होती है, बुनाई करने वाले, है ना, बुनकर, ठीक है, जो कपड़े वगैरह बुनते हैं उनके बारे में है। ये हमको ये पहला स्टांजा से समझ में आ गया है ना। जैसे आप यहाँ पर पढ़ेंगे कि weavers weaving at break of day, तो हमको ये समझ में आ गया कि वीवर्स या बुनकर के बारे में है। Weaving at break of day मतलब यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ऐसे जो वर्ड्स आते हैं ना ब्रेक ऑफ डे, या फॉल ऑफ नाइट, ऐसे वर्ड्स को आप लोगों को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली इस वीवर्स को या बुनाई करने वालों को एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना, weaving at break of day. तो ब्रेक ऑफ डे का मतलब होता है मॉर्निंग का समय, अर्ली मॉर्निंग, जब दिन की शुरुआत होती है उस टाइम को बोला जाता है ब्रेक ऑफ डे। तो जो, अ, राइटर है वो क्या पूछ रहे हैं, बुनकर अब सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग बुनाई कर रहे हैं, why do you weave a garment so grey, आप ये गारमेंट है जो कपड़ा बुन रहे हैं उसको बहुत ही खुशी या खुश मिजाज के साथ, खुश मिजाज के साथ बुनाई कर रहे हैं ना, मतलब गे मीन्स होता है खुशी खुशी, ठीक है। Blue as the wing of a blue bird wild, आप कैसे कपड़े बोल रहे हैं, ब्लू कलर का, जो दिखने में कैसा दिख रहा है, ब्लू बर्ड वाइल्ड के विंग्स की तरह दिख रहा है, ठीक है, पंख की तरह दिख रहा है। We weave the robes of new born child, तो इन क्वेश्चंस के ऊपर फिर जो बुनकर होते हैं, जो वीवर्स होते हैं, वो बताते हैं we weave the robes of new born child, हम क्या बुन रहे हैं, नए बच्चे का, नए जन न्यू बॉर्न जो बेबी होती है उसका हम रॉब्स, रॉब्स मीन्स होता है कपड़ा एक तरह का ना, उनके कपड़े हम बुन रहे हैं। तो ये, अ, फर्स्ट के जो फोर लाइंस था पहला स्टांजा का, उसका हुआ मीनिंग। तो सेकेंड स्टांजा आप देखते हैं और इसको हम समझते हैं। Weavers weaving at fall of night, why do you weave a garment so bright, like the plumes of a peacock purple and green, we weave the marriage veils of a queen. तो यहाँ पर देखिए क्या क्या पूछा गया है। फिर से जो राइटर है वो एक क्वेश्चन पूछते हैं वीवर्स से, weavers weaving at fall of night. अब फॉल ऑफ नाइट मीन्स क्या होता है, फॉल ऑफ नाइट मीन्स होता है नाइट की शुरुआत होना ना, अंधेरा होना, मतलब शाम का समय, ठीक है, शाम का समय। तो पूछते हैं कि weavers weaving at fall of night, इतने शाम के समय आप क्या बुन रहे हैं। Why do you weave a garment so bright, और आप इतना ब्राइट कलर का जो गारमेंट है, कपड़ा है, वो कैसे क्यों बुन रहे हैं और कैसे बुन रहे हैं। Like the plume of peacock, peacock purple and green, और किस तरह से पीकॉक, पीकॉक का या जो मोरनी का जो प्लम्स होते हैं बहुत अलग अलग कलर का है ना, पर्पल ग्रीन उस कलर का, वैसे कपड़ा क्यों बुन रहे हैं। तो फिर अब यहाँ पर चौथे लाइन में जो व्यूअर है वो रिप्लाई करते हैं, we weave the marriage veils of a queen. हम क्या बुन रहे हैं, क्वीन का, राजकुमारी का मैरिज व्हील्स, उसके शादी का क्या बोल रहे हैं, घूंघट, है ना, शादी का घूंघट, या ये व्हील्स मीन्स होता है घूंघट, ठीक है, शादी का मैरिज, मैरिज व्हील्स, तो वो बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये फोर लाइन का इस तरह से ये मीनिंग हुआ। तो देखो फर्स्ट जो स्टांजा था उसमें क्या मेंशन किया गया था, ब्रेक ऑफ डे, मतलब सुबह के समय वो क्या बोल रहा था, न्यू बॉर्न बेबी का के लिए कपड़ा। सेकेंड में क्या बोला, बोला गया है, शाम का समय है और वो क्या बुन रहा है, मैरिज व्हील्स, व्हील्स है ना, क्वीन के लिए शादी का जोड़ा या घूंघट। उसके बाद नेक्स्ट स्टांजा में देखेंगे, weavers weaving solemn and still, why do you weave in the moonlight chill, white as a feather and white as a cloud, we weave a dead man's funeral shroud. फिर से पूछते हैं कि weavers weaving solemn and still, weavers इतना चुपचाप और इतना शांत और गंभीर, गंभीर रूप से आप वीविंग का काम कर रहे हैं। Why do you weave in the morning chill और मूनलाइट चिल, मूनलाइट मीन्स होता है रात का समय, मिड नाइट है ना, रात के समय में और इतने ठंडे में क्या बुन रहे हैं। White as a feather and white as a cloud, feather की तरह, पंख की तरह सफ़ेद या तो कोई क्लाउड बादल की तरह वाइट कलर के कपड़ा क्यों बुन रहे हैं आप। तो फिर जो वीवर्स है वो रिप्लाई करते हैं, we weave a dead man's funeral shroud. हम क्या बुन रहे हैं, एक डेड मैन है ना, जो मर गया है आदमी, उसके लिए क्या बुन रहे हैं हम, फ्यूनरल श्राउड मीन्स होता है कफन का कपड़ा, है ना, श्राउड मीन्स होता है कफन का कपड़ा, फ्यूनरल मीन्स होता है दफन करना, है ना, कफन। तो इस तरह से तीन अलग अलग स्टांजा में तीन अलग अलग सिचुएशन को डिस्क्राइब किया गया है, ये हम समझ गए। पहले में एक बच्चे के लिए कपड़ा मतलब मॉर्निंग टाइम में, और सेकंड वाले में एक क्वीन के लिए कपड़ा कि कौन से टाइम में, इवनिंग टाइम में, और यहाँ रात के टाइम में डेड बॉडी के लिए। तो तीन अलग अलग लाइफ के स्टेजेस को यहाँ पर डिफाइन किया गया है, ये हमको समझ में आया है कि नहीं। तीन अलग अलग लाइफ, कौन कौन से अलग अलग स्टेज, इसमें चाइल्डहुड स्टेज को डिफाइन किया गया, और इसमें यंग स्टेज को, और इसमें ओल्ड स्टेज को, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, weavers weave blank in the early morning. Early morning में वीवर्स क्या व्यू करता है, तो अब आंसर आप बताएंगे अभी, है ना, मतलब जल्दी से गेस करते जाइए क्या बोल रहे हैं। तो पहला है a bright blue cloth, a dull grey grey cloth, a soft white cloth या रेड कलर्ड वेल। तो मॉर्निंग के समय में हमने शुरू में देखा है ना, मॉर्निंग के समय में ब्राइट ब्लू क्लॉथ्स है ना, यहाँ पर आप देखेंगे blue as a wing and blue bird white. तो फर्स्ट वाले के आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर पहला, फर्स्ट, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं और इसके आंसर समझने की कोशिश करते हैं।
Which one of the following is purple and green coloured. देखो भाई क्वेश्चंस को समझना बहुत जरूरी होता है अगर आप किसी भी क्वेश्चन के अच्छे से आंसर करना चाह रहे हैं तो। Which one of the following is purple and green colour, purple और ग्रीन कलर का क्या है? तो पर्पल और ग्रीन कलर का हमने क्या देखा था इस पोएम में, देख लीजिए थोड़ा सा आके, है ना, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पर्पल एंड ग्रीन कलर का क्या है, जो मैरिज व्हील्स बुन रहे थे ना, वो, वो है पर्पल एंड ग्रीन कलर का, ठीक है। व्यू करना मीन्स बुनना, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाइए आप, कहाँ पर आएगा, option number 3, queen's marriage veil ही है पर्पल एंड ब्लू कलर का, है कि नहीं। तो इस तरह से आप इसके आसानी से आंसर समझ सकते हैं। उसके बाद तीसरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the poem the poet addresses the, poem है उसमें जो पोएट है वो किसको एड्रेस कर रहे हैं, किसको बोल रहे हैं, बच्चे को एड्रेस करके अपना कविता अपना पोएम बनाया है कि क्वीन को, कि व्यूवर्स को, कि सबको। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो किसको एड्रेस करके बनाया है, व्यूवर्स को। व्यूवर्स को बो-, बोला ना हर बार में, ए व्यूवर्स आप क्या कर रहे हैं, इतने रात में क्यों बुनाई कर रहे हैं। तो सारी जो एड्रेसिंग है वो किसके लिए है, एड्रेस करना मीन्स किसी को बोला जाना, तो वो व्यूवर्स को बोला गया है, ठीक है। व्यूवर्स, व्यूवर्स मीन्स बुनाई करने वाला ना, व्यू मीन्स बुनना और व्यूवर मीन्स बुनकर या बुनाई करने वाला, ठीक है। अगला question, in the child, uh, chilly moonlight the weavers weave. Chilly moonlight, moonlight में मतलब रात में वीवर क्या बुन रहा है, तो, uh, light as a feather, garment mean to cover the dead, dead man, यही तो आ जाएगा, है ना। डेड मैन को कवर करने के लिए क्या बुन रहा था वो, एक गारमेंट या कपड़ा बुन रहा था, मतलब जो श्राउड वर्ड आया था ना कफन, वो वाला आ जाएगा इसमें, है कि नहीं। अब ऑप्शन तीसरा और चौथा भी देखेंगे तो आप भी समझ जाएंगे। A garment to keep away the chill, ठंडी दूर करने के लिए कपड़ा, garment to wrap a newborn baby को लपेटने के लिए कपड़ा, ऐसा तो नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा, डेड मैन को लपेटने के लिए, है ना। अगला क्वेश्चन है, देख लीजिए इनसे related, which are the three stages of life which have been mentioned in the poem. इस पोएम में मेंशन किया गया डिफरेंट तीन अलग अलग स्टेज कौन कौन से है, ऐसा पूछा गया, हमने डिस्कस किया है, है कि नहीं। कौन कौन सा है देखिए, इन्फेंसी मीन्स होता है शिशु, है ना, बहुत छोटा सा बच्चा। चाइल्डहुड मीन्स होता है बाल्यावस्था, और सेनालिटी मीन्स हो जाएगा बुढ़ापा, ठीक है, बुढ़ापा होता है, सेनालिटी मीन्स बुढ़ापा। तो ये तीनों स्टेज है क्या, नहीं है। तो कौन कौन सी स्टेज है देखिए, इन्फेंसी है शिशु अवस्था, है ना, जन्म के समय, यूथ है यंग, शादी वाला बात बोलते हैं मतलब यंग, और डेथ है मृत्यु का समय, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन वाला हमारा हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और important question, find the synonyms of quiet in the poem. ये जो पोएम आया है ना उसमें क्वाइट वर्ड जो होती है, क्वाइट मीन्स क्या होती है, शांत, उसका सिनोनिम बताना है। तो कौन कौन से उसके सिनोनिम देखिए, पहला फ्यूनेरल, दूसरा स्टील, सोलेम और बोथ बी एंड सी। तो देखिए स्टील मीन्स और सोलेम दोनों का मतलब होता है शांत, शांत है ना, या गंभीर। सोलेम मीन्स गंभीर या शांत दोनों होते हैं। तो यहाँ पर सेकेंड और थर्ड दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सेवन्थ नंबर का question, which is not a meaning of fall of night. Fall of night का मतलब क्या नहीं होगा, क्या नहीं होगा। तो फॉल ऑफ नाइट मीन्स मैंने आप लोगों को क्या बताया था, फॉल ऑफ नाइट मीन्स होता है रात की शुरुआत होना या शाम का, शाम का समय, है ना, शाम का समय जब सूर्य डूब जाता है और उस, उस समय को फॉल ऑफ नाइट बोलते हैं, जब धीरे धीरे अंधेरा होने लगता है उसको। तो देखिए कौन सा यहाँ पर उसका मीनिंग नहीं होगा बोला गया है। तो देखो डस्क, ट्विलाइट, है ना, डॉन और सन डाउन, ऐसा अलग अलग ऑप्शन है। अगर आप देखेंगे डस्क एंड डॉन मैंने आप लोगों को बताया था एक वीडियो में, डस्क मीन्स होता है शाम का समय और डॉन मीन्स होता है अर्ली मॉर्निंग का समय, है ना। तो यहाँ पर डस्क मीन्स भी शाम हो गया, ट्विलाइट मीन्स भी इवनिंग का समय हो गया और सन डाउन मीन्स भी इवनिंग का समय हो गया। डॉन मीन्स होता है सुबह का समय, ठीक है। तो ये इसका मीनिंग नहीं है, नहीं है पूछा गया है, है कि नहीं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, which is not a type of cloth here in this poem. इस पोएम में कपड़ा या क्लॉथ का कौन सा प्रकार नहीं है, है ना। बहुत सारे अलग अलग क्लॉथ्स के बारे में बताया गया, लेकिन इसमें से कौन सा क्लॉथ्स नहीं है। Robes, veils, shroud and plums. तो रॉब्स आप लोग देखे होंगे, छोटे बच्चे का जो कपड़ा था उसको बोला गया है। व्हील्स हो गया मैरिज वाला जो कपड़ा था घूंघट, वो। श्राउड मीन्स हो जाए कफन, और प्लम जो वर्ड आया है वो एक कपड़ा का प्रकार नहीं है इस पोएम में। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर फोर सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड इस पोएम का अलग अलग क्वेश्चन सबसे रिलेटेड आंसर्स, आई होप कि सारे क्वेश्चंस और आंसर आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड तो लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.